अगर तू अपने दोशों को लेकर चिंता करता है तो तेरे अंदर बल का अभिमान है भी इसलिए चिंता कर रहा है प्रभु का भग्त हो करके किशी भी विशय पर चिंता करना मेरे विश्वास की कमी जलकाता है तेरी बड़ी भारी गलती हो रहे कि तुम मेरी सरण में आकर भार अपना अपने सिर पर ले रहा है तेरे भाव तेरी ब्रतियां तेरा आचरण सुद्ध करना मेरा काम है शरणागत होने के बाद भग्त को लोग परलोग शरगती दुरगती मान अपमान इनकी कोई चिंता ने करनी शरणागत को मन बुद्धी याद की अशुद्धी की भी अब चिंता ने करनी कि हमारा मन बुद्धी तो शुद्ध नहीं है कभी चिंता ने करनी जिन्दगी भर जिसके लिए सावधान और डरता रहा ऐसे गाइब कर दिया ऐसे गाइब कर दिया इतनी बात सुन करके ये दिहरदे भगवान की शरण में नहीं जा रहा तो अभी कुछ हो ना है जो भक्त जन है बस इतना देखते राजी हो आप जोई जोई प्यारों करें सोई मुहिबा आप राजी हो भारी दुख दे रहे हो राजी हो हम राजी हैं क्योंकि अब हमारा कुछ रही नहीं गया आपका है बिक जाते हैं भगवान बिक जाते हैं हे सखुबाई बन कर भगवान बन गए और सखुबाई को मुक्त कर दिया कैसे लिला भिहारी है अगर तु अपने दोशों को लेकर चिंता करता है तो तेरे अंदर बल का भिमान है भी इसलिए चिंता कर रहा है दोशों को मिटाने की शामर्थ तेरे में है भी कहीं न कहीं इसलिए तु चिन्तित हो रहा है परिशान हो रहा है तु चिन्ता मत कर दोश हरदय में देख करके दुखी होना अलग बात है लेकिन चिन्ता करना अविश्वास कर लेना ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है जिंता करने का अर्थ यही होता है कि तुम्हारे अंदर भी बल है जिसे दुरुपदी जी के अंदर भगवान की भकता परम भकता है लेकिन बल है पाँचों पांड़ों का भीश्मादी का फिर अपनी भुजाओं का ओवी मां बली है दुरुपदी जी कोई शाधारन अगिश्य प्रगट हुई है फिर दात से जब देखा कोई बल नहीं असली सरणागती आब हो रहे है गोविन अगर तुछिंता करता है तो तेरे अंदर कोई बल है किसी का बल लिये हुए है नहीं तो मेरे भग तो कोई चिंता नहीं होती कैसी हरदय की परिस्तिती हो कैसी सर गन से पक्का तुम्हारा बगवत मिलन हो गया शरणागत हो ना पक्का होगा तुम्हें चिंता नहीं करनी है यह बहुत एक अलग मार गया शरणागत अलग मार और इसका परिचय सब को नहीं होता क्रपा पात्र जनों को यह होता सची कहता हूं लाखों शाधकों में किसी ए एक कोई परिशे पर परिशे उप्रवचन बहले हो सकता है सरणागती का लेकिन अंतर में परिशे अंतर का परिशे प्रभु का भक्त हो करके किशी भी विशे पर चिंता करना मेरे विश्वास की कमी जलकाता है भगवद विश्वास की कमी जलकाता है विश्वास की कमी सरणागती में कलंक इसका मतलब तु अभी मेरे भरोशे नहीं हुआ तेरे भाव तेरे ब्रतियां तेरा आचरन सुद्ध करना मेरा काम है अब बताओ क्या तुमारे उपर बुजा रह गया है एक ही बात है रदेश से मैं स्यामा जुका हूँ राधा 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 महात्मा की स्थिती अभी पीछे सुना मैं उसके अंदर सारे स्थगुन भर देता हूँ सर्वदुर्गानी मत्प्रशादा तरिश्यती मेरी कृपा से सारे दुर्गुन उसके सची कहे तो कैसे सब्द ही हमारे पास नहीं जिन्दगी भर जिसके लिए सावधान और डरता रहा ऐसे गाइब कर दिया बड़ा प्रयास बड़ी साधना वो चीवकतिव लड़ता रहा बिरोधी पक्षत लेकिन जब सरनागत हुए उनकी कृपा हुई ऐसे गाइब हो गया दिखाए ही नहीं पड़क उसका अस्तित्व ही नहीं रह गया यहरदय की बात कहता हूँ सरनागती बस यह कि कोई और भरोशा नहों कोई बल नहों यहां तक कि किसी साधना कभी बल सर्वेश शाधन वरेश चिरम निराशा महा प्रभु हरिवंस चंद्र यह बड़ा गूड विशे सरनागती का है तेरे भाव तेरी ब्रतियां तेरे आचरण मैं सुद्ध करूँगा गीता जी में कहे रहे है योगक्षेमम बहम्यम जो अप्राप्त है वो प्राप्त कराऊंगा और जो है उसकी रक्षा करूँगा योगक्षेम का मतलव योगता है क्या बसनन्यस चिंतियन तो प्रभु की शरन में होकर उनका नाम जब करते है इतनी बात सुन करके ये दिहरदय भगवान की शरन में नहीं जा रहा तो अभी कुछ हो ना है अभी कुछ है बाकी है होना है क्या हो लगवान एक पंडी जी गंगा किनारे जा रहे थे उनको जीरती शादी थी तो एक खोपड़ी पड़ी थी दृष्टी गए उसमें लिखा है अभी कुछ और उनका मर गया जला दिया गया खोपड़ी है इस मतान में अब क्या इसमें है पर लिखा है जै इसमें कि अभी कुछ और उनको जोली में डाल लिया देखेंगे क्या होगा और जाके एकांत कम्रे में टांग दिया और फिर कोई जजमान कहा जाना था तो चले गए उनकी जो धर्म पतनी थी उन्होंने सोचा कि आज पंडी जी को जजमान के आंसे क्या मिला अचा एकांत को उठरी में टांगाया तो जरूर कुछ विसेस मिला होगा गई जो ही हाट डाला तो दिखा रहे तो खोपड़ी है बुद्धी खराब होगई पंडीत के ये खोपड़ी लाया है बहुत गुस्सा आई ओखली में धरके मार मुसल उसको चकना चूर कर दिया और चकना चूर करके उसको बाहर फेक दिया पंडी जी आए बहुत गुस्सा दिखाई पंडी जी से अरे बुद्धी खराब होगई इस मसाम से तुम खोपड़ी लाया बोले हुआ क्या बोले वो खली में धरके मार मुसल उसको चकना चूर बोले यही देखने के लाया उसमें लिखा था अभी और कुछ तो हमने सोचा और कुछ क्या होगा अभी ये गती बकाया थी ये बात से तो अगर ये सरणागती सुनने के बात तुम्हारा मन अभी सरण में नहीं बताब अभी कुछ आया है अभी चकना चूर होना पड़ेगा तब समद में आए मेरी सरण लेकर के जो शोक तुम कर रहे हो किसी भी बात का देखो इतना तुम विश्वास करो वो नई स्रष्टी रच सकते हैं भरोशा करो उन्होंने परिस्तिती दी कुछ सुधार करने के लिए आपका सुधार जाओगे फिर वो ऐसी परिस्तिती अनुकूल दे देंगे जो तुम सोच भी नहीं सकते हो तेरी बड़ी भारी गलती हो रही कि तुम मेरी सरण में आकर भार अपना अपने सिर पर ले रहा है कितनी करुणा कर रहे अब तेरा भार तो मेरे उपर है ना अब शौप दिया सब भार तुमें फितारो या मारो कहें हम क्या हमारा अधिकारी नहीं रह गया शरणागत होने के बाद भक्त को लोग पर लोग शर्गती दुर्गती मान अपमान इनकी कोई चिंता ने करनी है प्रभू आश्वरी शुभाव का नास करने वाले प्रभू मैं आपका हूँ अब बश के वला आपका हूँ आप मुझे चाहे स्वर्ग में रखे चाहे भूतल पर रखे चाहे नरक में रखे आप जहां चाहे हमान रखे आप कोई प्रशन नहीं करूँगा सरणागती महाप्रुवरिवन्स शंडवजु भी कहते है यत्र यत्र मम जन्म कर्म बिर नारके परमे पदेथा परंप्रिमी भरत जी महराज भी कहते है धर्मन अर्थन कामरुचि गतिन चहों निर्वान जनम जनम रतिराम पत यह वरदान ना शीता राम चरन रतिमूरे अनुदिन बढ़े अनुग्रा तोरे बस रात दिन हमारे प्रितम की प्रेम ब्रति बढ़े बस नरक में रखो श्वर्ग में रखो कोई चाह में एक समझो भक्ति को समझो शर्नागति को समझो जो कुछ करना चाहो श्वक्षंद हो करो यह जीवन आपको मेरा कुछ विशय ही नहीं रह गया है बड़ी उची स्थिती सर्नागति की बहुत जल्दी आ जाती है बहुत जल्दी आ जाती है मेरी तो ये एक मांग है जैसे सरद्रितों में खिला हुआ कमल ऐसे आपके नेत्र है सरद्रितों की चंद्रमा की तरह है प्रकासित आपका मुख है आपके शुंदर चरण है कष्ट तो चाहे तुम मृत्य जैसा भहन कर प्रतिपल दो पर ये जहांकी मेरे नेत्रों से कभी दूर न जाए राधिकारत निकुझ मंडली ततर ततर रदिमे विराज चाहे जितनी पीड़ा हो चाहे जितना अपमान हो पर प्यारे तुम हमारे मानस पटल में चाहे रहो बस तुमारी इस्व्रती तुमारा ध्यान शरनागत भग निशिंत होता है कोई चिंदा पकका कदम कदम पे प्रभु की कृपा कानुभाववसी को होता है यह ऐसे होता है कदम कदम पे बिवस्ता आप समझते हो कि ग्रेस्थ हैं हम ऐसे नहीं ग्रेस्थ विरखते ये दो मार्ग हैं पर दोनों मार्ग एक ही जगे जाकर पुर्ण होते हुए श्री भगवान जैसे तुम्हें मथुरा विश्राम घाट में यमुना इश्णान करने को मिला और कोई ब्रंदावन जुगल घाट में पर यमुना जी तो वही हैं यमुना जी में तो अंतर नहीं ऐसी ग्रेस्त मार्ग से चलते हुए बगवत प्राप्ति और वैराग्यमार एक ही भगवान मिलते हैं कोई अंतर नहीं और भगवान का मिलना ऐसा नहीं होता कि उसको अधीक इनको कम ऐसा नहीं है वो शंपूरन रूप से मिलते हैं जिससे मिलते हैं निश्चिंत हो जाओ सर रादारादारा मैं तुभ स्षिजी का हूँ यह चिंतन उन ब्रतियों को नश्ट कर देगा जब तदात्म हो जाते हो भगवद भिश्मरन हो जाता देभव पुष्ट है तो फिर नश्ट हो जाते हो द्यान से सुनो निश्चिंत होता है स्टरनागत भक्त जब भक्त अपनी मानी हुई वस्त्वों से ही अपने तनमन प्राण सब कुछ प्रभु को शमर्पित कर देता है तो उसको फिलोकिक पारलोकिक किंचिन मात्र चिंता करने का अधिकार नहीं रह जाता अर्थात मेरा जीवन निर्वाह कैसे होगा मेरे तो कोई शाथी नहीं है सब विरूधी है क्या होगा मेरी दशा क्या होगी मेरी गती क्या होगी क्योंकि मेरा शुभाव ठीक नहीं मेरे आचरन ठीक नहीं मेरा भाव ठीक नहीं आब ये चिंताएं बिलकुल नहीं करनी प्रभु शरनागती के भाव को देख करके उसकी चिंता करते हैं किसकी शरनागती तो चिंता दीन दयाल को तो अब मुमन सदा आनंद जायो सो प्रतिपाल सी रामदास गोविंग जिसने मुझे जनम दिया आकरशन करके अपने मार्ग में लाए सारा भार उनकी उपर है अब तो मेरा मन आनंदित है आप कोई चिंता नहीं क्या चिंता आप समहलो आपकी माया आपके हम आप समहलो हमाला करतब भी हर समय नाम जब करते भी हरदेश याश्टित रहना प्रभू के शरणागत भक्त में ये एक बात आती है कि मेरा जीवन प्रभू के लायक नहीं है मैं इतना सुध नहीं हूँ दिब्ब्य नहीं हूँ मेरे ऐसे आचरण भी नहीं है मेरी ब्रतियां भी ठीक नहीं है मैं बहुत बड़ा दोशी भी हूँ मेरे मन बुद्धी इंद्रियां सरीर आदी ये मेरे अधिकार में नहीं रहे गए मन मानी सब पर मैं हूँ तो प्रभू का अब वो देखे हो हारे उकरी जतन बिविद बिद अतिसे प्रबल आजये बहुत याज़ नहीं तुल सिदास बस होई तबहें जब प्रभू पे रक रोक दो प्रभू इनको अगर रोकना चाहते हो सारा भाल आपके उपर अब कुछ नहीं बोलूँगा आप देखो हमारा बस खतम हम तो बस रादा रादा रटेंगे आप देख लेना आप अपनी केशी दिव्विता जीवन में आप क्या दी अपनी स्थिती देख लेना अब तो मैं प्रभू की शरण हो गया आविन पर मेरा कोई अधिकार नहीं मन बुद्धियाद मेरे रहे ही नहीं तो मुझे चिंता क्या ऐसा है क्या देखो ना शरणागत यभी ठीक से नहीं होई है सरणागत को मन बुद्धियाद की अशुद्धी की भी अब चिंता नहीं करनी कि हमारा मन बुद्धि तो शुद्ध नहीं है कभी चिंता नहीं करनी किसी कारण वश अचानक यदि गलत भाव आ गया है तो आपको किवल आर्त भाव से कहना प्रभू ये आपकी सबसंपत्ति है औud इसमें चोर गोस रहे है काम करूदल देखो देखो आप रोक लो तो रोक लो मेरे में तो सामर्त नहीं है बस पुकारना है आपने पुकारा अब आपको नहीं देखना सही हुआ कि नहीं सही हुआ फाइनल सही होगा यह वकालत की बात है अंतरी हाँ फाइनल सही बात यह सब के बस के बात नहीं समझ ले यह जो बात कह रहे यद्यपिभत अनन्न जो विशय इंद्रियन बस होए करमत कोट जिते इंद्रियन तेश्रम म版लायन को पर इसमें नाटक नहीं चले गए सच्चाई की बात है अंदर की वो अपने श्वामी को देखता है आप में कोई बलकी कमी है देखो यह आ रहे हैं वैसा आप देख लेना हम तो पड़े हैं इस चिंत देख लेना आप उस अब देख लेगे सर्व शमर्थ हैं अब तुमें चिंता नहीं करनी न मन की न बुद्धी की न इंद्रियों की जो कह रहे हैं कि मा सुचा सर्व दुरगानी मत प्रशादा तरिश्यती छिप्रम्भवति धर्मात्मा मैं उसे धर्मात्मा बना देता हूं मैं उसे मात्मा बना देता हूँ बनाओ महाराज हमारा जी बन अब आपके भरोसे राधा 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 देखो ना कृष्ण दाजी को आम पंथियों ने पकर लिया अपने पक्ष में कर लिया महाप्रभु ने छुड़ाया ले अपने साथ ले परमगती को प्रप्थ तो हमको तो लेश जा सकते हैं काम, कुरोद, लोब, मुवब, मत्सर पर अब हम नहीं हैं हम सहीत हमारा आपके नाम कर दिया है अब देखना आपा आप आपको छोड़ाना पड़ेगा आपको समालना पड़ेगा बहुत संदर बहुत संदर बात है हरदय में आजाए प्रभू के चरणों में जो अपने आपको शमर्पित कर चुका है अब उसे चिंता नहीं करनी चाहिए किस परमगती मिलेगी तुम चिंता मत करो दो बाते तुम्हें पकड़नी हरदय से आस्रे भरुशा और नाम जब प्रभू की भी शरण में हो और अपनी चिंता भी करते हो तब तो यह बिरूधी बात हो गई अभी शरणागती समर्पन ठीक नहीं हुआ शरणागत में चिंता कैसी सरणागती कैसी यदि तुम्हारे हरदय में अपने प्रति कोई चिंता रह गई कैसे निश्चिंत है महाँ भागवत्चन बड़े से बड़ी परिष्थितियों में निश्चिंत है सरणागत को ऐसा सोचना चाहिए कि जब प्रभू ने कह दिया है कि संपूर्ण भार मेरे उपर तो मेरा क्या मेरी ब्रतियों को ठीक करना मन को रोकना बुद्धी को सही निरने कराना आपकी जुम्मेवारी जब आप ऐसा भाहर छोड़ देगे वो समाल लेंगे जिससे अरजुन का रत समाला पक्का समाल लेते हैं आपको विश्वास नहीं होगा कभी-कभी हम सत्संग सुनते हैं प्रश्ण का उत्तर सुनते हैं तब सुन के लगता है मैं कहीं नहीं बोल ला हूँ सच्ची कहता हूँ उश्वान पे बैठके उत्तर देते हैं वो हरदे में बैठकर चिंतन कराके सत्संग कराते हैं हम भी सुन रहे हैं तुम सुरता हो ऐसे हैं हम भी सुरता है यह शरनागत का संपुल वो कभी भी कहीं किसी आफिस में बैठ कर बोल सकता है वो ऐसे पर वो वहीं बैठता है जहां पूरा धिकार दे दिया गया है यह आपके नाम ब्रतियों को अपना मानने से कभी ब्रतियां सुद्ध नहीं होती ब्रतियों को भगवान के समर्पित करने से सुद्ध हो जाती है शरीर इंद्रिया प्राण मन बुद्धी यह जब तक अपना मानोंगे कभी सुद्ध नहीं होंगे प्रभू को समर्पित करने सुद्ध हो भै उसको होता है जिसके आचरण बहुत गंदे होते हैं वो बहुत बैवीत रहता है और अभिमानी है देहा भिमानी भै युकत रहता है जैसे जैसे पापाचरण होते हैं वैसे वैसे भै उसकांदल दुश्रा भे होता है बाहर का सत्रू का सांप, बिच्छू, भूत, प्रेत जो भयावावस्तु हैं उनका शर्नागत को न भीतर कभे होता है न बाहर कभे होता है एक बाहर सेनपुर में थे बहुत वहाँ बहुत थी शर्प, बिख्षू, यह से नील गाय, खरगूश, ऐसे बहुत से सब जीव जन्द, विशाल जंगल मदब बहुत मोटे मोटे ऐसे ब्रक्ष के एक एक बीघा में बट ब्रक्ष ऐसे हमने कदम नहीं देखे जैसे वहाँ देख, विशाल कदम गंगाजी का किनारा और ऐसा जंगल की पर छोड़ा रास्ता बर निकलने का ऐसे तो वहाँ बीच जंगल बहुत ब्रक्षा वली ऐसे तो एक विशाल असोक कब्रच मदब तीन-चार शो आदमी बैठ सकते हैं उस असोक ब्रक्ष के नीचे, ऐसा जिसे आम का बर्गत ऐसे विशालद और छोटी सी पर्ण कुटी ऐसे तो उसी में आसन में बैठे बस देखा कि दो फंदारी शाब ऐसे सामने आए और ओखेल रहे थे ऐसे लिपट के दो मन में भैपरगट के आप बिलकुल नजदी का चुके हैं अगर ये काटना तो काट सकते हैं अगर इनको काटना होगा तो कभी भी कहीं भी काट सकते हैं क्योंकि सत्य है अगर इनका विधान है और नहीं काटना तो नहीं काटना खेलते रहे कोटिया में थोड़ी दिर्बाद होगा चलेगे कोई ना बाहर कभ है सर पे बिक्षू, भूत, प्रेत, विचाथ, किसी, नांतर कभ है, क्योंकि उसको पता होता है, भगवान की शरण में हो हर समय, यह तो भैवीत करने के बड़े उशर आते हैं, पर भगत कभी भैवीत निर्भे रहता है, क्योंकि उसे पता है, मेरे भगवान मेरे आसपास यही ह है, जरूरत नहीं है, इसलिए दिखाई नहीं दे रहे हैं, अभी अगर तो अभी दिखाई दे देंगे, अभी बहुत-बहुत बार ऐसान बहु हुआ है, पर वो नेत्र सहीना होने के कारण अपने लोग समझते हैं, इस व्यक्ति ने बचा लिया, इस ने कर लिया, हार जग हैं, इदर से हम साम के दर्शन करने के लिए जब जाते थे, मस्ति से जा रहे थे, पर चिंतने से गुन गुनाते ही, एक किनारा लिये ही, इस साइड का, एक आदमी इस मदिरा पी हुए था मोटर सैकिले से, वो ऐसे, मतलब भगवान की लिला थी, वो दोनों पैरों के बीच में पैया ऐसे, और अपतार से थी, वो तो मैसे, तो एक दम स्री राधा, अब हम वह पास तो कोई मोटर सैकिल बन, वो बहुता भगवा, आप ये क्या कर रहे हैं, आप अपने मार्ग में जाएं, बोलने का तरीका समद्द, गंधा थी, वो बहले पहले ये बता, मोटर सैकि कैसे बन्द हो गई, तो हम गा, हमें पता हैं, तो कैसे बन्द है, लाधा ऐसे किया, ना बाहर से भे, ना अंदर से, वो कर तुम, वकर तुम, मन ने था कर तुम, वो इश्वर आपके साथ है, तुम शर्नागत हो, भक्तन पाचे यो फिरत जो बचरा संग गाय, प्रारद भ होगाया था, मन लुण ना बंद होती, तो अब वो तो नशे में था, कुछ ना कुछ ऐसा नहीं हो, अगर हमारे हिर्दय में भगवत सरनागती, तो भैनी होना चाहिए, जिसे कोई कह जाए कि, अब हम देख लेंगे तुम्हें, अब यह देख लेना, आराम से देख लेना, नहीं लोग किसी को जिसे बैवीत करना चाहिए, फिर हम देख लेंगे, हाँ देख लेना, प्रभू है हमारे, अगर वो चाहते हैं कि शरीर को पीड़ा मिले, तो जरूर मिले, अगर वो नहीं चाहते हैं, तो तेरी क्या ताकत है, काल की भी ताकत नहीं, क्योंकि भगवत सम परपित जीवन है, बैवीत तो नहीं होना चाहिए, बाल्यावस्ता से निर्भेता तभी आई हैं, जब अशंग रह करके, कीवल एक ईश्वर का, कि उनका विधान परमशत्य होता है, वही होगा जो ईश्वर चाहता है, तो अनुभो में आया, उनकी कृपा, उनका दुलार सबसे बड़ा भए मृत्यू है, लेकिन जो भगवान का भग्त होता है, वह मृत्यू से भी अभी कई बार सफसंग मता है, जैसे विशाल हांती के गले से राय बेल की माला तूटके गिर जाए, हांती को पता भी नचाहिए, ऐसे भगतों की मृत्यू रूपी लिला होती है, ये भय, ये बड़े-बड़े विग्न, बड़े-बड़े ग्रेन चत्र, उशी को परिशान करते हैं, जो भगवान आश्रित नहीं है, भगवान की भक्ती नहीं करता, भगवान नाम जप नहीं करता, बहुत लोग भ्रहम में जी रहे, बड़े भ्रहम में जी रहे, अरे एक बार मूल में जल चड़ा दो पूरे ब्रक्ष में पहुंच जाएगा तथानते माधवतावकाह क्वचित ब्रश्यनते मारगात्वए बद्ध सौहरदा तवयाभि गुपता विचरंति निर्भया विनायकानी कप मूर्धस प्रभू जिसने आपका स्रे ले लिया है आपके चरणों में अपने आपको शमर्पित कर दिया है वो कभी ब्रष्ट नहीं हो शकता ग्याना अभिमानियों की तरें उचाई पर चड़ करके जिनको गिरते हुए देखा है वो ऐशे कभी नहीं गिरता है प्रभू बड़े बड़े विग्ण डालने वाले सरदारों के सेनापतियों के सर पर पैर रख कर कुचल कर निकल जाता है भागतों से कोई परात्त नहीं कर सकता विचरंति निर्भया विनायका नीकप मूरदस प्रभू बड़े बड़े विग्ण करने वालों के सेनापति सरदारों को रौंते हुई भक्त निकल जाता है क्योँ भगवान का भरोशा है भगवान का आश्ट्रे है वो निर्भय होकर विचरता है इस सरष्टी में किसी विग्ण की ताकत नए कि भगत के कदम को रोक सके क्या भय वो निर्भय हो जाता है पका निर्भय हो मेरी ब्रतिया खराब हो जाएंगी मैं प्रेम को नहीं प्राप्त कर पाहँंगा भगवत प्राप्ती ये सब बाते नहीं आनी चाहिए कोई कहे भी तो तुम्हें आरे अंदर एसी नहीं आप तो मैं प्रभु का हूँ क्योंकि हमने शाधन बल स्वाइकारी नहीं किया हमने तो भगवत बल स्वाइकार किया वो देखे उनका काले है ऐशे भक्त में क्रपा ऐशे उतरती कि उसे सरा बोर कर देती बर्शंत में उस सहजाद बुथ शोखेदाराम स्री रादिका चरण रेण महमिश्च मरामी ब्रतियां इतनी शुद्ध हो जाती है सवस्त ममता मल नष्ठ हो जाता है ममता मल जरी जाए अब इन ब्रतियों को मन को बुद्धी को अपना मत मानना बड़ी क्रपा का तुम्हें अनुभव होगा संपूर्ण चारो तरप क्रपा ही क्रपा खुशी खुशी आनंद ही आनंद प्रशंता ही प्रशंता सरणागती में लोग ऐसी संका करते हैं कि प्रभू की सरण होकर जो लोग थोड़ा ज्यान तो द्वई तो होता है ना मैं और भगवान तो दुतियाद द्वई भयम भवत्री द्वईत में तो सास्तर कहता है भय है तो वो अपने को ज्यानी समझते हैं पर हैं अभी अज्यानी क्योंकि भगवान अपनी आत्मा है आत्मा हरिवन्स प्रगट परमानन शमस्त देधारियों में आत्म तत्तो आप ही बिराजमान हो आपके वले यशुदा नंदन कृष्णे ही नहीं हो समस्त देधारियों के हर्दय में बिराजमान आत्मा हो मनो प्रभू की शर्णागती होकर उनका भजन करना मनो अपने आत्म सुरूप में इस्तित होना है प्रकति का कार्यों और शरीर ये द्वैत है इससे सम्मंद रखना भै है इनके साथ तदात्म होना भै है पर प्रभू से नहीं प्रकति और प्रभू भिन भिन है जैसे प्रकति जड़ है और हमारा स्वरूप आत्मा चैतन है प्रकति विकारी है और स्वरूप निर्विकार है प्रकति एक है और ये परिवर्तन सील प्रकति परिवर्तन सील अनेक है स्वरूप एक है और परिवर्तन सील है प्रकति प्रकाश्य है और मेरा सवरूख प्रकाशक है सबकर परम प्रकाशक जोई तो द्वेत कहां हुआ यह जो ज्ञान की बार अभी सही ज्ञान नहीं हुआ पर हुआ हमारी आत्मा है जिसे जीव कहते हैं वो अज्ञान के वो देहा विमान स्वईकार करने का उसे जीव कहा गया नहीं वो भगवत स्वरूप है प्रभू की शरण होने का मतलब भगवत स्वरूप में इस्तित हो जा जा तस्मित तजने भेदा भावाद प्रभूर प्रभू के भक्त में बेद नहीं होता हूँ अब एद होता है जैसे ब्रह्मवित ब्रह्मवय भवती इसे जानत तुम्हें तुम्हें होई वो भगवत स्वरूप था भगवत स्वरूप है भगवत स्वरूप में इस्तित हो जाएगा क्योंकि दे भाव छूट गया तो प्रभु की शर्णागती निर्भय कर देती पहला था निश्चिन दूश्रा निर्भय अब है कि निश्चोख प्रभु की शर्णागत में कभी सूख का प्रविश नहीं होता इसकी चर्चा आगे स्विरादाव लवलाले की